हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? हम लोग जा रहे हैं हरिद्वार और मसूरी। पहले हम हरिद्वार जाएँगे और उसके बाद मसूरी जाएँगे। vande bharat train से हम जा रहे हैं हरिद्वार। तो चलिए आपको दिखाते हैं इसके अंदर क्या क्या सुविधाएँ होती हैं क्या क्या फैसिलिटीज़ होती हैं। तो ये ट्रेन चलती है सुबह सवा पाँच बजे तो साढ़े चार बजे हम स्टेशन आ गए थे और पौने पाँच बजे ट्रेन में हम बैठ गए थे। ट्रेन में बैठने के दस मिनट के बाद जब ट्रेन चल देगी, उसके दस मिनट के बाद हमें मिलती है आधा लीटर की फाइव हंड्रेड एम की एक वाटर बॉटल और साथ में मिलता है न्यूज़पेपर। हर टेबल पर आप, हर चेयर पर आपको एक एक टेबल मिल जाएगी सामान रखने के लिए। एक साइड दो चेयर होती है और दूसरी साइड आपको मिल जाएगी तीन चेयर। बीच में होता है आने जाने का रास्ता। अगर इसकी सफ़ाई की बात की जाए तो ये ट्रेन बहुत ही नीट एंड क्लीन होती है। इसका टॉयलेट भी बहुत ही साफ़ होता है। बिल्कुल एरोप्लेन जैसा आपको इसमें फील आने वाला है बैठने के बाद। फुल एसी ट्रेन होती है। हाँ बस इसमें एक थोड़ी सी प्रॉब्लम ये है कि अगर आप लखनऊ से देहरादून का पूरा लंबा सफ़र कर रहे हैं ना तो आपको लेटने की जगह नहीं मिलेगी, कमर थोड़ी सी दर्द होने लग जाएगी और बाकी कोई दिक्कत नहीं होती है। बैठने वाली चेयर है, कार चेयर वाली जो ट्रेन होती है वो है ये। तो मज़ा तो खूब आया, बस थोड़ा सा थकान लगी क्योंकि लेटने की कोई जगह नहीं थी। इसके बाद में लगभग आधे घंटे के बाद में हमें मिला ये थोड़ा सा छोटा सा एक नाश्ता। इसमें हमें मिला एक कॉफ़ी का पाउच और साथ में मिले दो बिस्किट। आप चाहे तो कॉफ़ी की जगह पर चाय का पाउच भी ले सकते हैं। इसके अंदर होता है चाय का या कॉफ़ी का पाउडर और उसे हम गर्म पानी में मिक्स करके लेते हैं। इसके बाद में हमें मिला गर्म पानी, बिल्कुल हॉट वाटर है ये। इसमें हम डालेंगे कॉफ़ी के पाउडर को और इस स्टिक से अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपको इसमें चीनी कम लगे तो चीनी का पाउच भी ये लोग कभी कभी दे देते हैं, अगर आप मांगे तो आपको मिल जाएगा। अच्छे से कर देंगे मिक्स और उसके बाद में हमने इसे अच्छे से खूब मज़े से एंजॉय किया सभी ने। अब इस नाश्ते के बाद में हमें लगभग आठ बजे के आसपास मिला था ब्रेकफास्ट। सुबह आठ बजे के आसपास ब्रेकफास्ट मिला। ब्रेकफास्ट में एक मफ़िन था, नैपकिन था, सॉस था, छोटा सा एक डिब्बा जो होता है दही का वो था और दो आलू के पराठे थे। पराठे काफ़ी बड़े और मोटे थे, इसलिए पेट भरने के लिए सफिशिएंट था इतना नाश्ता। ये बल्कि थोड़ा सा बच भी गया था हम लोगों का, क्योंकि काफ़ी मोटे पराठे हैं। मैं आपको दिखाऊं तो बड़े बड़े साइज़ के दो पराठे थे, उन्हें बीच से इन्होंने कट कर दिया था ताकि इसे कैरी करने में, लेने, रखने में आसानी हो। ये देखिए दो दो पार्ट्स में पराठों को कट कर दिया है। और अगर टेस्ट की बात की जाए तो बहुत टेस्टी नहीं था, बट हाँ ठीक था, खाने लायक था। बच्चों ने पूरा नाश्ता बड़े मज़े से एंजॉय किया। हाँ, एक बात मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, अगर आप लखनऊ से हरिद्वार का ट्रैवल कर रहे हैं ना तो आपको ब्रेकफास्ट मिलेगा जो अभी हम लोगों ने लिया। और अगर आप लखनऊ से देहरादून का ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको उसमें ब्रेकफास्ट नहीं मिलेगा। ब्रेकफास्ट ये लोग स्किप कर देते हैं, सीधे सीधे आपको लंच देते हैं। ब्रेकफास्ट का अरेंजमेंट आपको खुद से करके लाना पड़ेगा, क्योंकि ट्रेन में से आप नीचे उतर भी नहीं सकते हैं। ये ऐसी ट्रेन है कि आप ये बंद हो जाएगी, उसके बाद वो बार बार ओपन नहीं होती, यहाँ पर सर्विस देने के लिए भी बाहर से लोग नहीं आते तो आप ब्रेकफास्ट अपना लेकर आइएगा। अगर आप हरिद्वार नहीं, अगर आप देहरादून जा रहे हैं तो। और अगर आप हरिद्वार जा रहे हैं तो अब तो कोई टेंशन ही नहीं, ब्रेकफास्ट तो ये देते ही हैं और साढ़े बारह बजे हरिद्वार पहुँचा देती है। ये मेरी मम्मी है, ये है मेरे भैया और बगल में बैठी हुई है मेरी भाभी, थोड़ा सा थक गई थी तो सो गई थी। अगर इस ट्रेन की टिकट की बात की जाए तो लखनऊ से हरिद्वार का टिकट अगर आप कंफर्म टिकट से करते हैं तो बारह सौ पंद्रह रुपये का कॉस्ट है। हाँ एक बात और बता दूँ आपको, अगर आप लखनऊ से हरिद्वार जा रहे हैं तो आपको ब्रेकफास्ट मिलेगा, लंच नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप हरिद्वार से लखनऊ आ रहे हैं तो आप हम पहुँचते हैं रात को साढ़े दस बजे तो वहाँ पर आपको डिनर मिल जाएगा। आपको थोड़ा सा छोटा सा स्नैक्स देंगे लगभग चार बजे के आसपास, उसके बाद आपको सीधे लोग डिनर दे देंगे। कॉस्ट की बात की जाए तो हरिद्वार से लखनऊ का जो कॉस्ट है वो भी ज़्यादा है क्योंकि इन्होंने डिनर इंक्लूड कर रखा है उसमें। तो यहाँ से अगर आप हरिद्वार जाते हैं तो उसका कॉस्ट बारह सौ पंद्रह है, लेकिन अगर आप हरिद्वार से लखनऊ आते हैं ना तो उसका कॉस्ट है साढ़े तेरह सौ के आसपास का, क्योंकि ये लोग उसमें डिनर देते हैं तो ऑब्वियसली कॉस्ट तो ऐड करेंगे ही। तो उम्मीद करती हूँ कि vande bharat से रिलेटेड जितनी भी क्वेरीज हैं वो आपकी सारी की सारी सॉल्व हो गई होंगी। अगर कोई क्वेश्चन रह गया हो तो कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you so much, bye bye.